जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय वरुथिनी एकादशी व्रत की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। आज हम आपको वैशाख मास के कृष्ण पक्ष की वरुथिनी एकादशी के व्रत की कथा को सुनाने जा रहे हैं, जो कि इस प्रकार है। युधिष्ठिर जी ने पूछा है कि हे वासुदेव, हे श्री कृष्ण, आपको नमस्कार है। वैशाख मास के कृष्ण पक्ष में किस नाम की एकादशी होती है, उसकी कौन सी कथा है, ये सब वर्णन करने की कृपा कीजिए। भगवान श्री कृष्ण जी कहने लगे हैं कि हे राजन, वैशाख मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी वरुथिनी के नाम से प्रसिद्ध है। ये इस लोक और परलोक में भी सौभाग्य प्रदान करने वाली है। वरुथिनी एकादशी के व्रत से ही सदा सौख्य का लाभ और पाप की हानि होती है। ये समस्त लोकों को भोग और मोक्ष प्रदान करने वाली है। वरुथिनी एकादशी के व्रत से ही मानधाता तथा धुंधुमार आदि अन्य अनेक राजा स्वर्ग लोक को प्राप्त हुए हैं। जो दस हजार वर्षों तक तपस्या करता है, उसके समान ही फल वरुथिनी एकादशी के व्रत से भी मनुष्य प्राप्त कर लेता है। हे राजन, घोड़े के दान से हाथी का दान श्रेष्ठ कहा गया है। भूमि दान उससे भी बड़ा है। भूमि दान से भी अधिक महत्व तिल दान का है। तिल दान से बढ़कर स्वर्ण दान और स्वर्ण दान से बढ़कर अन्न दान है, क्योंकि देवता, पितर तथा मनुष्यों को अन्न से ही तृप्ति होती है। विद्वान पुरुषों ने कन्यादान को भी अन्न दान के ही समान बताया है। कन्यादान के तुल्य ही धेनु का दान है। यह साक्षात भगवान का कथन है। ऊपर बताए हुए सब दानों से बड़ा विद्या दान है। मनुष्य वरुथिनी एकादशी का व्रत करके विद्या दान का भी फल प्राप्त कर लेता है। जो लोग पाप से मोहित होकर कन्या के धन से जीविका चलाते हैं, वे पुण्य का क्षय होने पर यातनामय नरक में जाते हैं। अतः सर्वथा प्रयत्न करके कन्या के धन से बचना चाहिए, उसे अपने काम में नहीं लाना चाहिए। जो अपनी शक्ति के अनुसार आभूषणों से विभूषित करके पवित्र भाव से कन्या का दान करता है, उसके पुण्य की संख्या बताने में चित्रगुप्त भी असमर्थ हैं। वरुथिनी एकादशी को व्रत करके भी मनुष्य उसी के समान ही फल की प्राप्ति करता है। व्रत करने वाला वैष्णव पुरुष दशमी तिथि को कांस, उड़द, मसूर, चना, कोदो, शाक, मधु, दूसरे का अन्न, दो बार भोजन तथा मैथुन, इन दस वस्तुओं का परित्याग कर दे। एकादशी को जुआ खेलना, नींद लेना, पान खाना, दातुन करना, दूसरे की निंदा करना, चुगली खाना, चोरी, हिंसा, मैथुन, क्रोध तथा असत्य भाषण, इन ग्यारह बातों को त्याग दे। द्वादशी तिथि को कांस, उड़द, शराब, मधु, तेल, पतितों से वार्तालाप, व्यायाम, परदेश गमन, दो बार भोजन, मैथुन, बैल की पीठ पर सवारी और मसूर, इन बारह वस्तुओं का त्याग करे। हे राजन, इस विधि से वरुथिनी एकादशी के व्रत को किया जाता है। रात्रि में जागरण करके जो मनुष्य भगवान मधुसूदन का पूजन करते हैं, वे सब पापों से मुक्त होकर परम गति को प्राप्त होते हैं। इसलिए हे राजन, वरुथिनी एकादशी की रात्रि में भगवान की प्रसन्नता प्राप्त करने के लिए रात्रि जागरण अवश्य करना चाहिए। वरुथिनी एकादशी का व्रत बहुत ज्यादा पुण्य फल देने वाला है। अतः हे राजन, पाप भीरु मनुष्यों को पूर्ण प्रयत्न करके इस एकादशी का व्रत अवश्य करना चाहिए। यमराज से डरने वाला मनुष्य अवश्य ही वरुथिनी एकादशी के दिन व्रत करे। हे राजन, इस कथा को पढ़ने और सुनने मात्र से सहस्त्र गौदान का पुण्य फल मिल जाता है और मनुष्य सब पापों से मुक्त होकर श्री विष्णु लोक में प्रतिष्ठित होता है। तो इस प्रकार भगवान श्री कृष्ण जी ने धर्मराज युधिष्ठिर को वैशाख मास के कृष्ण पक्ष की वरुथिनी एकादशी के व्रत की कथा को सुनाया है। इस कथा में भगवान श्री कृष्ण जी ने स्पष्ट कहा है कि जो मनुष्य वरुथिनी एकादशी का व्रत करते हैं उन्हें भगवान की कृपा की प्राप्ति होती है। और भगवान श्री कृष्ण जी ने स्पष्ट बताया है कि जो इस कथा को पढ़ता है या सुनता है उन्हें सहस्त्र गौदान का पुण्य फल मिल जाता है और ऐसा मनुष्य सब पापों से मुक्त होकर भगवान श्री विष्णु जी के विष्णु लोक में प्रतिष्ठित होता है। इस कारण वरुथिनी एकादशी को अवश्य व्रत रखना चाहिए और अगर व्रत किसी कारण से नहीं भी रखा जा सके तो वरुथिनी एकादशी के व्रत की कथा को तो अवश्य पढ़ना ही चाहिए या सुनना ही चाहिए। दोनों का बराबर फल बताया गया है। तो Mandir Shri Bansi Wale Mahatma YouTube channel की ओर से वरुथिनी एकादशी की इस कथा को सुनने के लिए आप सबका हार्दिक धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की, भगवान श्री लक्ष्मी नारायण जी की वरुथिनी एकादशी की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे। इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्री लक्ष्मी नारायण जी भगवान की, जय वरुथिनी एकादशी व्रत की। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।